हेलो फ्रेंड्स, आज मैं तुम्हें सायन किस प्रकार शिफ्ट की जाती है वो बताने जा रहा हूँ, क्योंकि जनरली क्या होता है अपनी 100 परसेंट तो रिजल्ट नहीं मिलता मित्रों। तो यहाँ जो बार्क Grafting के मेरे वीडियोज़ है ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, उसके सक्सेस वीडियोज़ भी डाल चुका हूँ। तो लास्ट ईयर इस एक फीट गोलाई के पौधे पे मैंने बार्क Grafting की थी। तो बार्क Grafting कल में सक्सेस भी हुई थी, लेकिन कुछ कारणवश जैसे पानी वानी ज़्यादा रेनिंग हो गई थी उसमें घुस गया तो अंकुर स्प्राउटिंग होने के बाद में ख़राब हो गई। फिर क्या हुआ, उसके बाजू से उसी पेड़ पे ओरिजिनल पेड़ का रूट स्टॉक का ब्रांच निकला, उस पर मैंने सायन सायन बांधी लंगड़ा की तो सक्सेस हो गई। तो वहाँ लगभग अभी अंगूठे से डबल, पैर के अंगूठे जैसी मोटी हो गई, पैर के अंगूठे से डबल, तो उस साइड में जो पत्ती दिख रही है वो उसकी है। तो मित्रों अगर से मैं अभी पूरी कलम एक साथ ख़राब होती है तो मैं इसे पूरा हॉरिजॉन्टल कट कर देता आरी से, और पूरी सायन फिर से शिफ्ट करता तीन चार, यहाँ एक फीट गोलाई का पेड़ है। तो अब मुझे वो सायन रखने की उधर की, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, अभी इसमें दो जगह मैं सायन फिट कर रहा हूँ अलग अलग वेराइटी की। तो मित्रों इसमें क्या करने का, अब अगर से अभी सायन फिट करना है तो आपको वो सायन को हार्डवुड को टच होना चाहिए, फिट होना चाहिए, उसे अड़चन नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैं अभी कम से कम वहाँ सायन चिपकना चाहिए, इसलिए जहाँ फिट करने वाला हूँ उस पोर्शन के ऊपर का पोर्शन मुझे छीलना पड़ेगा ताकि सायन बोली स्ट्रेट फिट हो जाए। तो इसलिए मैं कट कर रहा हूँ। ये देखिएगा चीजल है, मार्केट में आपको चीजल मिल जाएगा, नहीं तो कारपेंटर के पास जाओगे तो उनके पास भी चीजल मिल जाएगा। तो चीजल से मैं देखिएगा, मैं जो हम जो सायन फिट करते हैं तो उसके लिए लगभग जो वर्टिकल जो कट्स मारते हैं तो वहाँ कट्स जो वर्टिकल दो कट्स मारते हैं उसके बीच का डिस्टेंस लगभग तीन सेंटीमीटर इतना रखते हैं हम लोग। तो यहाँ तीन तीन सेंटीमीटर मैं वो ऊपर से छील रहा हूँ पूरा ऊपर का पोर्शन जो डेड है ऑलरेडी। देखिएगा काय के लिए कि मेरी सायन जब मैं डालूंगा अंदर तो वो हार्डवुड को चिपक जाए और सायन अच्छे से फिट हो जाए। मैं ज़्यादा नहीं काट रहा हूँ मित्रों, आप ज़्यादा काट सकते हो ऊपर तक, ऊपर तक कटिंग कर सकते हो उतने पोर्शन की, लेकिन अभी मेरे पास समय नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ जितना फिट करना है मुझे उतना ही पोर्शन मैं फिट कर रहा हूँ। इससे ज़्यादा आप इसके ऊपर का पोर्शन आप कट कर सकते हैं। मैं छील सकता था उस पोर्शन को लगभग कितना दो सेंटीमीटर अंदर तक छीलता ऊपर तक, क्योंकि वो डेड पोर्शन है ऑलरेडी। अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अभी मुझ मेरे पास समय है, अभी दूसरा प्रोसेस चालू है कि यहाँ जो मैंगो का Grafting है, सभी टाइप का Grafting, कोई भी Grafting हो, यहाँ रेनी सीजन में किया जाता है। टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री सेल्सियस बेस्ट है। अभी इस वर्ष ये टेम्परेचर बहुत हॉट होने के कारण लगभग बहुत सारे लोगों की कलमें ख़राब हो रही है मित्रों, क्योंकि 35 डिग्री सेल्सियस तक। अब देखिएगा मैंने ऊपर ग्रू बना ली काय के लिए, सायन मेरी खड़ी फिट होना चाहिए इसलिए। अब दो वर्टिकल कट्स ले रहा हूँ मैं, लगभग वो कट्स कितनी लंबी चाहिए, पाँच से छः सेंटीमीटर लंबी, और वो दो कट्स के बीच का डिस्टेंस कितना चाहिए, लगभग तीन सेंटीमीटर। ये देखिएगा और यह कट मारने के लिए आप थर्मोकुल जो काटते हैं वो नहीं, वो भी ब्लेड बहुत अच्छी होती है। वह एक बार वर्टिकल कट जैसी मारे तो वो कहाँ तक टच होनी चाहिए, बार्क के अंदर से जाकर हार्ड वुड तक। तो एक ही बार नहीं मारने का, रिपीट वहीं पर दो तीन बार उसी उसी में मारने की। हालांकि मैं आपको बता नहीं रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ हॉर्नबिल नाइफ है, यहाँ अंदर तक घुस जाता है, लेकिन आप जब दूसरी ब्लेड इस्तेमाल करते हैं तो उस कट में आप दो तीन बार कट मारिए, रिपीट करिए उस पर, ताकि बराबर कट हो जाए या ना हार्ड वुड तक पहुँच जाए। ये देखिएगा, अब इसको क्या करने का, लूज करने का, यानी डिटैच करने का, ये धीरे से, यानी जो बार्क है, जो छाल है, कैम्बियम जो हार्ड रहती है इसकी, तो जल्दी से छोड़ती नहीं हार्ड वुड से। तो अभी ये नाइफ जो है टूट जाएगा क्योंकि ये बहुत हार्ड हो चुका है ये। तो मैं क्या करूँगा, हार्ड पोर्शन लेने का, काय का, छुरी लेने का, नहीं तो चीज़ल लेने का। अब मैं इसे चीज़ल से करने जा रहा हूँ कि छुरी मैंने लाई नहीं है साथ में, घर में है। तो देखिएगा, अब मैं यहाँ पर ठोक के चीजल से, ये देखो चीजल से मैंने इसे अवे की, किससे, हार्डवुड से। ये टूटना नहीं चाहिए, धीरे धीरे करने का मित्रों। देखो ऊपर से की, अब मैं नीचे से उसे फिर ठोक के थोड़ा ढीला करूँगा, लूज। ये देखिएगा, इस प्रकार एक ट्विस्ट देने का, टिल्ट करने का। अब इसे इधर से मैंने डाला, ठोक देने का हाथ से थोड़ा अंदर तक, हार्डवुड तक जाते तक, और फिर थोड़ा, ये देखो मैं ठोक रहा हूँ क्योंकि बार्क बहुत जाड़ी है, हार्डवुड तक जाने दीजिएगा तुम्हारा औजार जो भी है टूल्स। और उसके बाद में देखो मैं इससे थोड़ा अब थोड़ा टिल्ट करूँगा, देखिएगा इस प्रकार थोड़ा टिल्ट, फिर नीचे और से, क्योंकि एक साथ पूरी पाँच सेंटीमीटर टिल्ट नहीं, टिल्ट नहीं करने का, ये देखिएगा इस प्रकार, यानी दो तीन जगह मारने के बाद में धीरे धीरे टिल्ट करने का, नहीं तो हार्ड रहने के कारण ये टूटने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती बार्क। ये देखिएगा धीरे धीरे अब हो गई मित्रों, उसमें ग्रू बन गई। अब तो इस ग्रू में जो अंदर ग्रू है, लूज की है, उसमें कोई भी डस्ट वगैरह ना जाए, ये प्रिकॉशन रखने का है। डस्ट वगैरह गई आपकी तो वो ख़राब कर सकती है, फंगस लग सकती है। एकदम एयर टाइट चाहिए, क्योंकि जो भी अपन सायन डालते हैं मित्रों, वह हार्ड वुड को एकदम टच चाहिए पूरी, और जो बार्क है उसको भी टच चाहिए, ताकि दोनों के बीच में एयर ना रहे, तभी आपको सक्सेस मिलेगा। तो मित्रों देखिएगा हॉर्नबिल नाइफ इस प्रकार इसमें इवनली कट आती है, इसकी एक खासियत है। इसको किस प्रकार इस्तेमाल किया जाए मैं बता चुका हूँ। How to use this hornbill knife for may preparation of wedge shape on your scion, यानी वेज शेप यानी वी शेप किस प्रकार तैयार किया जाता है, उसको किस प्रकार तैयार किया जाता है और किस प्रकार नाइफ चलाना पड़ता है वो मैं बता चुका हूँ। यहाँ पर हमने डाल दिया है, तो सायन डाल दिया हमने लूज करके। तो यहाँ सायन कितने हमने लंबा छिला है, वी ग्राफ्ट जित वी ग्राफ्ट जो है हमारा अभी ये जो है चार से पाँच सेंटीमीटर। हमने जो ग्रू बनाई, वर्टिकल कट्स दिए और जो बार्क लूज की है पेड़ की, वह पाँच सेंटीमीटर लगभग है। तो यहाँ कितनी सेंटीमीटर करने का, चार सेंटीमीटर, एक ख्याल में रखेगा। अगर से आपने वहाँ छः सेंटीमीटर किए हैं तो यहाँ पाँच सेंटीमीटर लूज आ, कट करने का भी से हमने इसे डाल दिए। अब यहाँ बराबर इसमें फिट हो चुकी है, देखिएगा।
इसके बाद में अब हम इसे पॉलीथीन बांधने का प्रोसेस शुरू करेंगे। तो मित्रों, इस प्रकार आपके अगर से कोई भी ग्राफ्ट अगर से फेल हो गई है बड़े पेड़ों की, तो इस प्रकार आप 15-20 दिन में तुरंत में आप यहाँ दूसरी सायंस इसमें इस प्रकार आप शिफ्ट कर सकते हैं, ये ख्याल में रखिएगा। तो इसके लिए पॉलीथीन कौन सी इस्तेमाल करने की मैंने बता चुका हूँ। इसका ये पॉलीथीन का 52 माइक्रॉन और 50 माइक्रॉन की यहाँ कहाँ मिलेगी पॉलीथीन, तो यहाँ जो पॉलीथीन की शॉपीज है, दुकानें हैं, वहाँ पर आपको यहाँ पॉलीथीन मिलेगी। इसकी आप स्ट्रिप बना लीजिएगा। मेरा स्ट्रिप कैसे बनाने का पॉलीथीन का वहाँ दो वीडियोज़ मेरे हैं। तो मित्रों, यहाँ कितनी चौड़ी चाहिए, तो यह चौड़ी पेड़ के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ एक फीट गोलाई का पेड़ है, तीस सेंटीमीटर गोलाई का पेड़ है लगभग समझो, तो इसमें आपको दो इंच चौड़ी पट्टी चाहिए। अगर समझो तीन फीट गोलाई का पेड़ है तो आपको तीन से चार इंच चौड़ी पट्टी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। वो डिपेंड करता है आपके पेड़ के साइज़ के ऊपर। अंगूठे साइज़ का है समझो आपका, तो आधा इंच आप स्ट्रिप कर सकते हैं। हाथ जैसी मोटा पेड़ है समझो कंसीडर करो, उसके लिए आप एक इंच वाली स्ट्रिप इस्तेमाल कर सकते हैं, दो इंच वाली भी कर सकते हैं। तो मित्रों ये डिपेंड करता है। तो इसका टाइटनेस आपको कहाँ से लेने का है, जो वर्टिकल कट्स किए थे उसके नीचे से एकदम टाइटली दबा के आपको ये करने का है। इसके टाइट होने के बाद में आपको पॉलीथीन, आपको पॉलीथीन कवर करने की मित्रों, और ये जो ऊपर में ग्रू जो दिख रही मित्रों, वहाँ पर आपको गीली मिट्टी, ज़्यादा गीली नहीं, और चिकनी मिट्टी, चिकनी मिट्टी, चिकनी मिट्टी स्टिक कर देने का है, ताकि वहाँ का जो वेपर है अंदर का बाहर ना निकले या बाहर का पानी अंदर ना जाए। तो जो चिकनी मिट्टी आप इस्तेमाल करोगे वह ज़्यादा गीली नहीं चाहिए, ज़्यादा नमी नहीं चाहिए। और उससे बेस्ट अगर से आप वैक्स बुला सकते हो ऑनलाइन अमेजन से, एग्रीकल्चर शॉपी से, तो वैक्स में से पैक कर दीजिएगा वो पोर्शन, जो अपर पोर्शन अपन ने जो छीला है शिफ्ट करने के लिए। तो इस प्रकार आप पॉलीथीन पैक कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको ये लेने का है। तो इस प्रकार आप विविध प्रकार की वेराइटीज आप शिफ्ट कर सकते हैं मित्रों फेलुअर के बाद में। तो मित्रों ऊपर से कैप पहनाने का है, कैप कब निकालने का, स्प्राउटिंग हो गई, आठ दस पत्ते हो गए। ये देखिएगा ऊपर में टॉप में पहले मैंने रस्सी बांधी है। तो रस्सी अगर से आपको सुतली मिलती है जूट की तो वो बेस्ट है आ, आपके इसके लिए, आ, जूट टाइटनेस के लिए। आप पॉली या अपने प्लास्टिक स्ट्रिप भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्लास्टिक स्ट्रिप अगर इस्तेमाल करते हैं तो भी चलेगा। तो इस प्रकार आपको पूरा टाइट करना है, देखिएगा। तो आपको ऊपर में पॉलीथीन पैक करना है। इसके पहले पॉलीथीन किस प्रकार पैक करना है मैंने अपने बार्क Grafting के वीडियो में बता चुका हूँ। तो उसमें होल्स मारने का है, क्योंकि वेपर जो है वो बाहर निकल जाना चाहिए। तो मित्रों, ये पॉलीथीन ऊपर वाला कब निकालना चाहिए? ये लगभग 30 दिन के बाद में आपको निकाल लेने का है। उसके बाद में ये नीचे का पॉलीथीन जो रस्सी के साथ में बंधा वहाँ कब छोड़ना है? वहाँ लगभग आपको चार से पाँच माह बाद में आपको छोड़ देने का है। लेकिन सपोर्ट के लिए आपको दो दो तीन तीन महीने में ऐसी रबर की स्ट्रिप या पॉलीथीन बांधते रहना है, ताकि अनबैलेंसिंग होंगे, अनबैलेंसिंग होकर आपकी ब्रांच ना गिरे। तो मित्रों देखो, हम बचे हुए पोर्शन में आ, मैं ये फिट करने जा रहा हूँ। जो चिकन माटी जो है, चिकनी मिट्टी, ज़्यादा गीली ना हो, अंदर अगर से गिरने नहीं देने का उसमें ज़्यादा चिकन वो, ताकि वह वेपर ना निकले। तो मित्रों, इसका रिजल्ट आपको यहाँ जो बर्ड है, आपकी जो सायन है, ये बढ़ना आपको 20 से 25-30 दिन में आपको बढ़ना चालू हो जाएगा। तो समझ लेना आपका सक्सेस हो गया। अगर काली पड़ गई तो समझ लेना फेल हो गई है। तो मित्रों, अभी हम मट्टी इस्तेमाल करते हैं, चिकनी ये अंदर नहीं जाना चाहिए, प्रिकॉशन रखिएगा। तो इससे बेस्ट अगर से आप ऐसे प्रोसेस में अगर से आप वैक्स इस्तेमाल करते जो मार्केट में मिलता है ऑलरेडी, आप अमेजॉन से मंगा सकते हैं एग्रीकल्चर शॉपी से। तो ये वैक्स आप Grafting वैक्स करके आता है मित्रों, तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बेस्ट है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि इस प्रकार आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं, शिफ्टिंग, शिफ्टिंग ऑफ सायन कहते हैं इसे मित्रों। तो यहाँ सायन एकदम चिपक के चाहिए हार्डवुड और बार्क को, यहाँ प्रोसेस बता चुका हूँ। तो इसके लिए आप यहाँ सायन कैसी लाने की वो भी बता दिया मैंने कि 20 दिन पहले आप जाकर बगीचे में जिस मैंगो की लाने की उसके डिफॉलिएशन पत्ते तोड़ के रख लीजिएगा और उसको 20 दिन बाद में लाने का मित्रों, और तुरंत में फिट करना बेस्ट रहता है आपको एक दो दिन के अंदर। और इसे ला, लाने लाते वक्त इसे गीले कपड़े में लपेट के लाना है आपको, और वहाँ कपड़ा गीला ही रखना है ताकि सायन मरे ना और उसका। तो मित्रों यहाँ प्रोसेस है, और इसमें चाकू का छेद मारने का, नीचे से बांध देने का, ये इस प्रकार पानी ना जाए करके। तो मित्रों यहाँ अगर से वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलिएगा, और सब्सक्राइब के लिए मेरा बेल आइकॉन क्लिक कीजिएगा ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहेंगे। इसके पहले के वीडियोज़ के लिए मेरे वीडियो प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सभी इन्फॉर्मेशन डिटेल में मिल जाएगी। Thank you once again.